सिरी आजेस संचेदी आजेस संचेदी बजेट पर आपने मुझे बोलने का मौका दिया मैं आपका आभारी हूँ सबसे पहले मैं आधरनिय प्रधान मंत्री जी और सर्मानिय वित्य मंत्री जी को बधाई देता हूँ कि इस बार जो बजेट उन्होंने पेश किया है चर्चा तो सारे देश में होती है तारीव भी हुई आलोचना भी हुई लेकिन मानना पड़ेगा कि आलोचना भी जिन्होंने की उन्होंने कहा कि नहीं इस बार बजेट तो लोग हमेशा दिमाग से बनाते हैं निजबार हर एक का ख्याल रखते हुए दिल और दिमाग दोनों का इस्तेमाल करके ये बजेट बनाया गया है Sir, world is suffering from economic crisis और इस विकट आर्थिक संकट की स्थिती में consumer और business दोनों friendly budget बनाना या दिखाता है कि हमें मजबूत अर्थ व्यवस्था की और बढ़ रहे हैं जो 125 करोड लोगों की अपेक्षा और आकांक्षाओं को पूरा करने में सक्षम है आदरनीय प्रधान मंत्री जी की जो सोच है कि खर्च होने वाला पैसा पैसे का लाब नीचे के तपके के हर इंसान को मिलना चाहिए सीधा मिलना चाहिए इस बिजट में उसके लिए कई प्रावधान किये गये हैं सर रोड और रेल दोनों के डेवलपमेंट पर तकलिबन दो लाग अठारा हजार रुपे खर्च होने है सर यह काम इतनी तेजी से चल रहा है कि इसके तारिफ सारवजनिक रूप से इस सदन में इधर के और उधर के दोनों सदस्यों ने की है सर इसके जो डिटेल्स हैं वो कुछ तो मेरे साथी श्री भूपेंदर यादव जी और प्रभाज जाजी ने पढ़े हैं और भी मेंबर्स ने पढ़े हैं लेकिन मैं कुछ आपको फिर से याद दिलाना चाहूंगा सर इंडस्ट्री से रिलेटेड अगर आप देखें तो हाईयर एजुकेशन फाइनांसिंग एजन्सी का इसमें प्रावधान किया गया है एसेट रिकंस्ट्रेक्शन कंपनीज के थूँ टैक्स पास देने की इसमें योजना है सर पिस्ट्रेक्शन के लिए 25,000 करोड रुपे का प्रावधान किया गया है कस्टम और सेंट्रल एक्साइस ड्यूटी स्ट्रक्शर को में रैशनलाइजेशन को प्रमोट कर मेक इन इंडिया को प्रमोट करने का काम किया गया है सर इंकम टैक्स लिटिगेशन को सिंप्लिफाई करने के लिए उसके 14A और Rule 8D में परिवर्तन सजेस्ट किये गए है TDS को रैशनलाइज किया जाने की इसमें प्रोविजन है सर साधारन आदमी के लिए 15,000 करोड रुपे का इंट्रेस्ट सब वर्शन फर फार्मर्स को अलोकेट किया गया है प्रपोस किया गया है क्रॉप इंसूरंस स्कीम नई इसमें इसका प्रावधान किया गया है मन्रेका का उल्लेक अलोग लोगों ने किया इसलिए मैं कहना नहीं चाहूंगा स्वच्छ भारत अभियान के लिए तकरीबन 9,000 करोड रुपे अलोकेट किये गए है डिजिटल लिटरसी मिशन को 6 करोड लोगों घरों तक पहुचाने के द्रिष्टी से इसमें प्रावधान किये गए है सर तीन हजार नए ड्रग स्टोर्स को जनरिक ड्रग्स के लिए जो स्टोर्स खोलने हैं उसका प्रावधान इसमें किया गया है सर डिड़क्शन जो रेंड डिड़क्शन जो था उसको 24,000 से ले जाकर 6,000 रुपे तक लेके गए हैं इससे न सिर्फ रहने वालों को सुविधा होगी लेकिन घर खरीदने की भी जो चिंता हर साधारन आदमी करता है उस और भी वो ध्यान दे सका है कि नहीं अब मैं घर खरीद भी सकता हूँ क्योंकि रेंड जो है वो रिजनेबली काफी बड़ा दिया गया है सर कई ऐसी दूसरा कंप्लाइंस विंडों जो एक जून से 30 सप्टेम्बर तक दिया गया है जिससे निश्चित रूप से ब्लैक मनी जो है वो इस देश की विवस्था में तिर से अपना जिसको कहते हैं इंकॉर्पॉरेट करने की विवस्था की गई है सर मैं जानता हूँ कि आपने कई लोगों का समय कम कर दिया है और इसलिए मैं बहुत कुछ ना कहते हुए सर सिर्व इतना ही कहूंगा सर कोई भी बजेट जो होता है उसमें देश की प्लानिंग कोई एक साल के बजेट से की नहीं जा सकती है सर यह हर सरकार ने बनाई है पहले की सरकारों ने भी किया अभी भी किया है लेकिन प्लानिंग इफेक्टिव कितनी रही उसके रिजल्स कितने मिले वो रैशनलाइज है कि नहीं हम सिर्फ बोल रहे हैं या सिर्फ करके भी दिखाएंगे यह देखना उसमें बहुत जरूरी है सर इस सरकार ने हर स्थर पर अकाउंटेबिलिटी फिक्स की है NPA के संकट से निकलते हुए सर ये विलफुल डिफाल्टर्स NPA इसकी समस्याओं को हम रोज जहल रहे हैं स्थिती यहां तक आ रही है कि बैंकों के लोगों को कहना पढ़ रहा है अरे भाई हर चीज की चिंता करने के बजाए जो ठीक काम कर रहे हैं उनकी मदद करिए इस NPA के चक्कर में बैंक वाले घबरा गए हैं और सही लोगों को मदद करना की नहीं इसलिए भी उनकी चिंता बढ़ रही है इसलिए नए उद्जियों को सपोर्ट करने के लिए युवाओ के लिए स्टार्ट अप की विवस्ता समाज के हर जरूरत मंद के लिए इस बजट में कुछ न कुछ है सर सबसे बड़ी बात है चाहे वो राजनितिक समर्थक हो या विरुधक हो सभी में यह संतुष्टी है कि यह बजट सरमसमाव इशक है सारवाजनिक रूप से स्वीकार करे न करे यह क्वालिटिकल कंपल्शन हो सकता है सर मैं अपनी बात को खत करते समय इतना ही कहूंगा राजीव शुक्ला जी नहीं है उन्होंने निदा फासली की लाइने पढ़ी थी मैं उन्ही की बात को आगे बढ़ाते हूं इतना कहूंगा कि पुराना गाना था चले थे साथ मिलकर चलेंगे साथ मिलकर आप सबको हुली की बहुत बहुत शुक्ताना है धन्यवाद Okay, now Ajay Sanjay Dee I thank you very very much, because you are here to the time. Thank you very much.